आप सबने चिप्स तो खाई होंगे और कभी ना कभी चिप्स खरीदे भी होंगे और ये चीज तो सभी ने नोटिस करी होगी कि चिप्स के पाकेट में चिप्स से जादो तो हवा निकलती है बिल्कुर यही होता है हमारी सालरी इस के साथ सभी को बढ़ता हुआ CTC तो पसंद है लेकिन जो एक चीज आँक में खटती है वो है उसका टाक्स कॉंपोनेंट जो सालरी के आने से पहले ही उसे काट देता है टाक्स सेविंग की इंपोर्टेंस सालरी के बढ़ने और बड़ी हुई सालरी के कटने के बाद ही पता चलती है तो आज की इस वीडियो में वी आ गोईंग टो फोकस ओन टाक्स सेविंग एस्पेशली सेक्शन 80C जानने के लिए इस वीडियो में बने रही है इंशॉरंस के बारे में पूरी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और नीचे दिये गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको लेटिस वीडियो का नॉटिफिकेशन मिल जाए तो बेसिकली आपकी सालरी पे आपके टैक्स लाप के हिसाब से जितना टैक्स पेबल है अगर आप उससे कम टैक्स पे करते हैं by availing some tax benefits जो कि हमें government प्रोवाइट करती है तो उससे टैक्स सेविंग कहते हैं और Indian Income Tax Department ने हमें काफी प्रोविजनिंग दे रखी है टैक्स बचाने के लिए आज हम section ATC के ऊपर specifically बात करेंगे So let's jump into it and understand the tools that will help you save tax Tools समझने से पहले सबसे पहले ये समझते हैं कि section ATC और ATD हमारे को actually help कैसे करता है अगर हम specifically section ATC की बात करते हैं तो इसमें ऐसे tools आते हैं जो आपको Salana 1.5 lakh save करने में help करते हैं वहीं section ATD आपको 75,000 तक का एक additional benefit और claim करने में help करता है With the help of health insurance premiums ATD और health insurance premium से आप tax कैसे बचाएं ये जानने के लिए हमारा ये video ज़रूर देखें Link हमने नीचे description में दे दिया है आज हम section ATC के अंदर सिर्फ तीन tools cover करेंगे जो की है life insurance premium, pension plans and ulips Life insurance की बात करें तो section ATC के अंदर आप life insurance premium पर tax benefit claim कर सकते हैं ये premiums आपके अपने, आपकी family और आपके spouse के हो सकते हैं Family में आपका child और आपके parents भी include किये जा सकते हैं अब life insurance में term insurance और endowment plans दोनों ही आते हैं तो endowment policies पर अगर आपको कोई भी gains होते हैं तो ये भी tax free count होते हैं under section 1010D with only one condition that the premium is equal to or less than the 10% of the sum assured अब pension plans की बात करें pension plans का एक ही objective है to give you a monthly salary like component even after your retirement अब अपनी retirement तक एक specific amount contribute करते हैं which basically helps to create a fund for you अब ये जो pension plans हैं ये भी अलग-अलग होते हैं जैसे की with cover endowment plans, without cover endowment plans, deferred annuity, immediate annuity, etc. retirement के लिए financial planning में help के लिए आप हमारी ये वीडियो देख सकते हैं जिसका link हमने नीचे description में दे दिया है और pension plans के उपर एक specific video के लिए आप हमें नीचे comment करके बता सकते हैं अब अगर आपको investment और insurance एक साथ benefit चाहिए तो उसके लिए आप ulip plans की तरफ जा सकते हैं basically ये combination is best suited for individuals with long term financial planning इसमें आपके premium का एक पार्ट आपको life insurance का cover दिलाता है और दूसरा पार्ट is invested आप as an investor अपना fund खुद चूज कर सकते हैं based on your financial goals ulips also provide a tax benefit under section 80C and 1010D cumulatively अगर हम बात करें कि एक इनसान कैसे save करता है under section 80C तो everything will depend on the tax bracket that you're falling in 80C से save करने के लिए आप हमारे website पर जाकर के ये सारे tools check out कर सकते हैं so wrapping up हमारे पास जो जो tools है under 80C to save are term insurance and endowment plans इनको सही से समझने के लिए आप हमारा ये video check out कर सकते हैं link हमने नीचे description में दी दिया है pension plans और retirement plans and ulips अगर ये video आपको पसंद आया तो इसे like और share जरूर करें और अपने सुझाब नीचे comments में लिखना ना भूलें अगर अभी तक आपने हमें subscribe नहीं किया है तो नीचे दिये गए subscribe बटन को click कर लें और उसके साथ दिये गए bell icon को भी click कर लें ताकि आप कोई भी notification miss ना करें तो मिलते हैं अगले ऐसे ही एक video में insurance की दुनिया की सारी जानकारी के साथ